हेलो एवरीवन, मैं हूं Kirron Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 28 मार्च से लेकर 3 अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the magician reverse and fighting. और देखिए फाइटिंग का कार्ड बहुत ही क्लियरली एक फाइटिंग वाली एनर्जीज़ की बात करता है और ये जनरल रीडिंग है तो ये एनर्जीज सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर कर सकती हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी तरीके के किसी लेवल के चैलेंजेस हैं जिनको आप बहुत ही फाइटिंग स्पिरिट रखते हुए डील कर रहे हैं। आप किसी भी चीज़ से डर नहीं रहे हैं, घबरा नहीं रहे हैं, एक क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं और फिर से मैं कहूँगी अपफ्रंट होकर हर चीज़ को डील कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि एक फ्रस्ट्रेटेड, इरिटेटेड सी एनर्जीज़ हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ आपके आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं। तो फिर से देखिए ये फाइटिंग वाली एनर्जी सबके लिए डिफर रहेंगी। और देखिए यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप चैलेंजेस के लिए एक फाइटिंग स्पिरिट रख रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अदरवाइज़ अगर आपकी ऐसी एनर्जीज़ हैं तो उनको ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। और देखिए सरफेस लेवल के लिए मैजिशियन रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप बहुत स्मार्टली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप मैनिपुलेटिव होना चाह रहे हैं, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और कहीं देखिए इन द प्रोसेस आप चीज़ों को लेकर ओवर कॉन्फिडेंट या फिर अंडर कॉन्फिडेंट होते हुए दिख रहे हैं। और देखिए दोनों ही सिनेरियो में इन एनर्जीज़ को चेक करके करेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए कहते भी हैं over confidence leads to destruction. जब भी भी हम you know proper planning नहीं करते हैं या फिर चीज़ों को लेकर बहुत कॉन्फिडेंट हो जाते हैं तभी कहीं एक परेशानी हम लेकर आते हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके आसपास हैं कहीं वो थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, वो डिप्लोमेटिकली आपके साथ डील कर रहे हैं, और अगर ऐसा आप पाएँ Sagittarius तो थोड़े से कॉशियस रहें, थोड़े से कॉन्शियस रहें। और इस वीक देखिए हो सकता है कि आप बहुत सारी चीज़ें करना चाह रहे हैं और जो आपका गोल है, जो आपका मकसद है, उस पर आप उस तरीके से फोकस नहीं कर पा रहे हैं, कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि ऐसा आपको लगे तो इस चीज़ को भी आप ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, एक बैलेंस अपनी एनर्जीज़ में लेकर आएँ। कहीं देखिए अगेन कॉन्फिडेंस रखें, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट या फिर अंडर कॉन्फिडेंट ना हों। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं eight of swords and slowing down. और देखिए एट ऑफ सोर्ड्स के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो एक फिगर के आंखों में भी पट्टी बंधी हुई है, हाथ और पैर सब बंधे हुए हैं। और देखिए सबसे पहली बात Sagittarius, इस कार्ड को देख के आप परेशान ना हो, क्योंकि देखिए ये वीकली रीडिंग है, वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। और दूसरी बात देखिए टैरो गाइडेंस के लिए होता है, इस रीडिंग से गाइडेंस लेके उसको अपनी लाइफ में अप्लाई करके आप किसी हद तक चीज़ों को बेटर भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर हम आपकी एनर्जीज़ देखें तो फिर से एक कन्फ्यूजन है, एक होपलेस हेल्पलेस वाली एनर्जीज़ हैं जहाँ पे क्लियरली आप चीज़ों को नहीं देख पा रहे हैं, बहुत कुछ करना चाहते हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि आपके हाथ बंधे हुए हैं, पैर बंधे हुए हैं, बहुत एक कन्फ्यूजन सा रहते हुआ दिख रहा है। और देखिए जब भी भी कन्फ्यूजन हो हमारी लाइफ में तो हमें कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस नहीं लेनी चाहिए। हमें थोड़ा सा स्लो डाउन करना चाहिए, थोड़ा सा पॉज लेना चाहिए, पहले एक क्लैरिटी लानी चाहिए आगे बढ़ने से पहले। और देखिए डीपर लेवल के लिए स्लोइंग डाउन का कार्ड भी कहीं सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करता है। और कुछ लोग हो सकता है ऐसी एनर्जीज़ में हैं जो नहीं हैं, उनके लिए यहाँ पे स्लोइंग डाउन का कार्ड कहता है कि आप एक पॉज लें, आप थोड़ा सा अपनी स्पीड को धीरे करें जब तक कि आप हंड्रेड परसेंट श्योर ना हो, जब तक कि आप हंड्रेड परसेंट सिक्योर ना हो, आप आगे ना बढ़ें। आपके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होनी चाहिए स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी और सेफ्टी। तो देखिए इन तीनों चीज़ों का आप ख्याल रख के अगर आप आगे बढ़ेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेटर कर पाएंगे। या मैं कह सकती हूँ कि जो भी इश्यूज़ हैं, मसले हैं, उनमें से आप बहुत आसानी से बाहर निकल पाएंगे। फिर से मैं कहूँगी कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस इस वीक आप ना लें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए सुपर मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है इमोशंस आर रनिंग हाई।
देखिए बहुत इमोशनल या फिर बहुत ज़्यादा सेंटिमेंटल चीज़ों को लेकर हो रहे हैं, या हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा ही चीज़ों को महसूस कर रहे हैं। और देखिए अगर आप ऐसी एनर्जीज़ में रहेंगे तो फिर एक परेशानी आप अपनी लाइफ में लेकर आएंगे और यही परेशानी बढ़ती रहेगी। जैसे फियर you know एक हैप्पीनेस, एक हमारी सोच समझ के ऊपर काला बादल होता है, वैसे ही ओवर इमोशंस, ओवर सेंटिमेंट्स भी हमारी हैप्पीनेस, हमारी सोचने समझने की शक्ति के ऊपर एक काला बादल होता है। और जब भी भी अगेन हम ओवर इमोशनल होके कोई भी डिसीजन, कोई भी चॉइस लेते हैं तो वो डिसीजन, वो चॉइस गलत होती है। तो इस चीज़ का ख्याल रखें, अपनी इमोशंस में एक बैलेंस लेकर आएँ, थोड़ा सा देखिए स्पिरिचुअल रिलीजियस एक्टिविटीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व करें। कैसे एक पीस आप अपनी लाइफ में ला सकते हैं, कैसे एक सुकून अपनी लाइफ में ला सकते हैं, उस पर फोकस करें। थोड़ा सा देखिए पॉज तो आपने अपने पर्सनल फ्रंट में लिया ही हुआ है, एनालाइज भी करें कि क्यों आप ऐसा फील कर रहे हैं, क्या इसका रीज़न है। क्योंकि देखिए अगर आपको रूट कॉज मिल गया तो आप बहुत ही आसानी से इन्हीं चीज़ों से अपने आप को बाहर भी निकाल पाएंगे। जब तक आप सरफेस लेवल पे चीज़ों को देखते रहेंगे तब तक आप कम्प्लीटली इन्हीं एनर्जीज से अपने आप को बाहर नहीं निकाल पाएंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।